हेलो फ्रेंड्स वेलकम आज के वीडियो में मैं आपको क्यूट बेबी ड्रेस बनाना सिखाऊँगी। इसे आप अपने छोटे बच्चे के लिए बना सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने ये फैब्रिक का पीस लिया है, ये देखिए, और इसे मैंने बीच में से इस तरह फोल्ड कर लिया है। अब ये जो खुला वाला भाग है, इसे हम इस तरह इस तरफ़ ले आएँगे और एक ट्राइंगल का शेप बना लेंगे। तो ये देखिए, ये इस तरह तैयार हो गया है। अब ये जो बचा हुआ कपड़ा है, इसे हम काट के निकाल देंगे। अब यहाँ से हम मार्किंग देना शुरू करेंगे अपने फ्रॉक के लिए। तो सबसे पहले हम यहाँ पे शोल्डर का निशान लगाएँगे। तो जितना भी आपके बच्चे का शोल्डर है, उसके आधे का यहाँ निशान लगा दीजिए। तो यहाँ मैंने पाँच इंच पे निशान लगा दिया है। ये देखिए, एक स्ट्रेट लाइन खींच दी है। अब स्ट्रेट लाइन से नीचे की तरफ़ हम मुड्डे का निशान लगाएँगे। तो वो भी मैं पाँच इंच ले रही हूँ। और ये देखिए, यहाँ मैंने पाँच इंच पे निशान लगा दिया है। अब इस जगह पे हम चेस्ट का निशान लगाएँगे तो जितने भी आपके बच्चे की चेस्ट है, उसे आप चार से डिवाइड कर लीजिए और उसमें दो इंच प्लस कर लीजिए। तो हमारे बच्चे की चेस्ट का नाप है 24 इंच, उसे हमने चार से डिवाइड किया, हो जाता है छः इंच। छः में मैंने दो इंच प्लस कर दिया है तो हो जाता है आठ इंच। तो यहाँ हम आठ इंच पे निशान लगा देंगे। ये हमने चेस्ट का निशान लगा दिया है। अब इस जगह से हम अपनी फ्रॉक का टोटल लेंथ का निशान लगाएँगे। तो जितना भी आपको लेंथ चाहिए उसमें आप आधा इंच एक्स्ट्रा ले लीजिए और निशान लगा दीजिए। तो यहाँ मुझे 19 इंच लंबी फ्रॉक बनानी है, आधा इंच मैंने एक्स्ट्रा ले लिया है। तो 19.5 पे मैंने यहाँ निशान लगा दिया है। और इस मार्किंग को हम आगे की तरफ़ गोलाई देते हुए इस जगह से मिला देंगे, इस तरह। ये देखिए, साइड से हल्की सी गोलाई दे देनी है। अब हम इस पॉइंट को स्ट्रेट नीचे की तरफ़ इस तरह लाइन देते हुए मिला देंगे। तो ये देखिए, ये दोनों पॉइंट्स को भी हमने मिला दिया है इस तरह। आर्म होल का निशान लगाएँगे। तो इस कॉर्नर से एक इंच का नाप लूँगी मैं और इस लाइन का आधा लूँगी। अब इन तीनों पॉइंट्स को मिलाते हुए गोलाई दे देंगे। ये आर्म होल का निशान लग चुका है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। ये देखिए हमारी कटिंग हो चुकी है। अब हम नेकलाइन का निशान लगाएँगे। तो नेकलाइन की विड्थ मैं ले रही हूँ 2.5 इंच और डेप्थ मैं ले रही हूँ 3.5 इंच। तो ये मेरे फ्रंट नेक की डेप्थ हो गई है और ये देखिए इसे हम इस तरह राउंड नेक दे के मिला लेंगे। अब इसमें से हम एक पार्ट को हटा देंगे।
फ्रंट नेक की कटिंग कर लेते हैं। ये देखिए, ये फ्रंट नेक की कटिंग कर ली है और बैक नेक के लिए भी विड्थ मैंने दिया है सेम ढाई इंच और डेप्थ मैंने ली है 1.5 इंच और यहाँ भी हम एक सिंपल गोलाई दे देंगे इस तरह। अब हम इसकी भी कटिंग कर लेते हैं। ये हमारे बैक नेक की कटिंग भी हो चुकी है। अब हम इस फोल्ड को हल्का सा दबा के यहाँ सेंटर में ढाई इंच लंबी लाइन खींचेंगे। इस तरह हमने लाइन खींच दी है और अब हम इसको कट कर लेंगे। तो ये देखिए, ये हमारा कट लग चुका है। अब हम इसकी सिलाई शुरू करेंगे। तो ये देखिए, सीधा साइड दोनों पीसेस का मिलाते हुए हमें इस तरह रखना है और अब हम शोल्डर जोड़ देंगे। ये देखिए, शोल्डर्स हमारे जुड़ चुके हैं। अब हम इसे इस तरह सीधा कर लेते हैं। ये देखिए, सीधी साइड से ये कुछ इस तरह लग रहा है। अब हम नेकलाइन पूरा करेंगे। तो जो सबसे पहले ये कट है, इसे हम पूरा करेंगे। तो एक कपड़े का पीस ले लीजिए और इस जगह पे सीधी तरफ हमें फ्रॉक के इसे इस तरह रखना है। ये देखिए, उल्टी साइड से इस तरह लगेगा और यहाँ पे हमें इसे स्टिच कर देना है, यहाँ साइड साइड में कट के सिलाई देते हुए। तो ये देखिए, हमने सिलाई दे दी है। क्वार्टर इंच का कपड़ा छोड़ते हुए हमें सिलाई देने हैं। अब हम इस कपड़े को कट कर लेंगे यहाँ से और ये जो ऊपर की तरफ एक्स्ट्रा कपड़ा निकला हुआ है इसे भी शेप दे देंगे। ये हो चुका है। ये देखिए, ये कुछ इस तरह लग रहा है। अब ये जो कॉर्नर्स हैं यहाँ पे हम एक डीप कट दे देंगे दोनों तरफ, लेकिन अपने स्टिच का ध्यान रखते हुए। अब ये जो कपड़ा है इसके बिल्कुल साइड साइड में हमें एक एक इंच का कपड़ा छोड़ते हुए एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देना है। ये देखिए इस तरह। अब इस कपड़े को हम पीछे की तरफ ले जाएंगे फ्रॉक के और यहाँ ऊपर से टॉप स्टिच दे देंगे और अब हम नेकलाइन पूरा करेंगे। तो ये देखिए, हमने यहाँ पे टॉप स्टिच दे दी है और नेकलाइन को पूरा करने के लिए हमारे पास ये ओरेप पट्टी है। तो इस ओरेप पट्टी को हम कट के एक तरफ से शुरुआत करेंगे इस तरह रखते हुए। आधा इंच का कपड़ा एक्स्ट्रा ले लें, इस तरह घुमा के रख लें और बाकी के कपड़े को पूरी नेकलाइन पे सिलते हुए कट के दूसरी तरफ तक सिल दें। तो ये देखिए, हमने टॉप स्टिच दे दी है और हमने अपने ओरेप पट्टी को भी जोड़ दिया है नेकलाइन के साथ। अब इस ओरेप पट्टी को हमने डबल फोल्ड दे के अंदर की तरफ ले जाना है और तुरपाई भी कर सकते हैं आप और मशीन स्टिच दे के भी इसे पूरा कर सकते हैं। सेम इसी तरह हम अपने स्लीव्स को भी पूरा करेंगे। ओरेप पट्टी को साइड में लगा देंगे इस तरह तो ये देखिए, फ्रॉक के सीधी तरफ हमने अपनी उरेब पट्टी लगा दी है। अब डबल फोल्ड देंगे इसे और पीछे की तरफ ले जाएंगे और स्टिच दे के पूरा करेंगे। इसी तरह हम नेकलाइन को भी पूरा कर लेंगे। ये देखिए, हमारी नेकलाइन में पट्टी जुड़ चुकी है और ये कंप्लीट है। सेम इसी तरह हमने स्लीव्स भी पूरे कर लिए हैं। अब हम साइड की फिटिंग देंगे यहाँ पे और उसके बाद हम बॉटम पार्ट को दो छोटे फोल्ड लेते हुए पूरा करेंगे। ये देखिए, दोनों तरफ हमने स्टिच दे दी है और फ्रॉक का बॉटम पार्ट भी तैयार है। अब कमर में बांधने के लिए हम एक स्ट्रिप बनाएंगे। इसके लिए जितना भी आपका कमर का नाप है उसमें आप 15 इंच और प्लस कर दीजिए। तो हमारे कमर का नाप है 24 इंच, उसमें मैंने 15 इंच प्लस किया तो हो जाता है 39 इंच। तो इस कपड़े की लंबाई मैंने ले ली है 39 इंच और इसकी विड्थ है 3 इंच। तो इसे हम इस तरह बीच से फोल्ड करेंगे और यहाँ साइड साइड में सिलाई दे देंगे। तो उसके लिए सबसे पहले यहाँ कॉर्नर्स में हल्की सी गोलाई दे दें चौक से दोनों तरफ और अब हम यहाँ सिलाई देंगे। तो हम सिलाई एक तरफ से शुरू करेंगे और यहाँ पे हम एक इंच की जगह छोड़ेंगे और इस तरफ से भी हम सिलाई देके इस जगह पे एक इंच की जगह छोड़ेंगे। तो हमें बीच में एक इंच की जगह छोड़नी है पट्टी को सीधा करने के लिए। तो ये देखिए, हमने सिलाई दे दी है और यहाँ बीच में हमने एक इंच की जगह भी छोड़ दी है। और अब हम इसको गोलाई में काट लेंगे, शेप बना लेंगे। जिस तरह हमने सिलाई दी थी सेम उसी शेप में। ये देखिए, हमारा शेप तैयार है। अब हम इस पट्टी को सीधा कर लेते हैं। तो किसी शार्प चीज़ की मदद से इसे इस तरह सीधा कर लें और इस एक इंच के गैप से बाहर निकाल लें। तो ये देखिए, हमारी पट्टी सीधी हो चुकी है और ये कुछ इस तरह लग रही है। अब इस एक इंच के गैप को भी हम सिलाई देके बंद कर लेंगे। और ये देखिए, हमारी फ्रॉक और उसकी पट्टी बनके तैयार है। इस पट्टी को, इस स्ट्रिप को आप इस तरह कमर में बांध दीजिए, बहुत ही सुंदर शेप बनके आता है। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो मेरे पेज को लाइक ज़रूर करिएगा और आप फ्यूचर में और कौन से वीडियोस देखना चाहते हैं ज़रूर कमेंट करके मुझे बताइएगा, मैं उस बारे में वीडियो ज़रूर बनाऊंगी। आज के वीडियो के लिए इतना ही। मैं आपसे मिलूंगी अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.